Hey guys, welcome back to the channel. Channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो फर्स्ट फरवरी आने वाली है और एक फरवरी से कुछ नियम है जो बदल जाएंगे। आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि वो कौन से नियम है जो कि एक फरवरी से बदल जाएंगे। काफ़ी सारे बैंकिंग Rules हैं जो change हो रहे हैं और उसके साथ budget भी आने वाला है। तो डालते हैं एक नज़र नए Rules पर। अगर हम बात करें तो साल 2022 का पहला महीना जनवरी खत्म होने वाला है। अगले फरवरी महीने की पहली तारीख से ही बदलाव हो जाएंगे। एक फरवरी को केंद्रीय वित्त मंत्री nirmala sitharaman भी budget पेश कर देंगी। इससे देश की अर्थव्यवस्था पर बदलाव होगा। तो budget आने पर क्या-क्या जो है change होंगे वो भी हम जानेंगे budget आने पर। इससे पहले देख लेते हैं कौन से नॉर्मल नियम है जो change होने वाले हैं। बात करते हैं सबसे पहले SBI bank की। तो 1 फरवरी से SBI bank ने चार्ज बढ़ा दिया है। SBI bank ने अपने सभी ग्राहकों को जानकारी देते हुए बताया है कि 1 फरवरी से अब पैसे ट्रांसफर करना महंगा हो जाएगा। वेबसाइट पर जारी कर दी गई है डिटेल्स। तो बैंक ने IMPS ट्रांजैक्शन में एक नया स्लैब जोड़ा है। अगर आप 2 लाख से 5 लाख रुपए तक का IMPS करते हैं तो आपको अगले महीने से उसके लिए आपको फीस पे करनी होगी और वो होगी बीस रुपए प्लस आपको जीएसटी देना होगा। के बीच अगर ब्रांच में आप IMPS के माध्यम से 2 लाख से 5 लाख रुपए तक का अगर शुल्क भेजते हैं तो उसके लिए नया रूल लागू हुआ है। इससे पहले क्या नियम है वो भी मैंने एक वीडियो में आपके लिए अपलोड कर दिया है, वो भी आप जाकर देख सकते हैं। ये नया रूल है जो अभी ऐड हुआ है। इसके बाद बात करते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा की। तो चेक क्लियरेंस के नियमों में बदलाव किया गया है BOB bank से, यानी कि बैंक ऑफ बड़ौदा के अगर आप कस्टमर हैं तो आपके लिए 1 फरवरी से चेक क्लियरेंस से जुड़े नियमों में बदलाव होने जा रहा है। 1 फरवरी से चेक पेमेंट के लिए कंफर्मेशन अनिवार्य होगा। इस बात की जानकारी भी बैंक ने दे दी है। तो बैंक के मुताबिक अगर कंफर्मेशन नहीं होता है तो चेक वापस कर दिया जाएगा। बैंक का कहना है, हमारा सुझाव है कि आप सीटीएस क्लियरिंग के लिए पॉजिटिव पे सिस्टम की सर्विस का फायदा उठाएं। अब हम बात करते हैं एक और बड़े बैंक की जो है PNB, यानी कि Punjab national bank. Debit fail होने पर अब PNB आपसे लेगा ढाई सौ रुपये चार्ज। PNB ने भी अपने ग्राहकों के लिए कुछ नियमों में बदलाव किया है। 1 फरवरी से आपकी किसी भी किस्त या फिर इन्वेस्टमेंट वाले डेबिट अकाउंट में पैसा न होने की वजह से अगर कोई फेल होता है तो आपको उसके लिए ढाई सौ रुपये देने होंगे। फिलहाल बैंक इसके लिए आपसे केवल सौ रुपये चार्ज लेता था, अब इसको सीधा बढ़ाकर ढाई सौ रुपये कर दिया गया है। इसके अलावा डिमांड ड्राफ्ट अगर कैंसिल होता है यानी कि डीडी, तो भी बैंक आपसे डेढ़ सौ रुपये वसूलेगा, जिसके लिए अभी सौ रुपये थे। तो दोनों ही चार्जेस में बदलाव किया गया है। अगर आपका कोई भी किस्त लगनी है, इन्वेस्टमेंट होना है, डेबिट ऑटो डेबिट आपका पैसे नहीं है आपके अकाउंट में, तो ढाई सौ रुपये उसका चार्ज आपको देना होगा। डीडी कैंसिल हुई है तो डेढ़ सौ रुपये आपको चार्ज देना होगा।
गैस सिलेंडर की बात करें तो हर महीने की एक तारीख को गैस सिलेंडर यानी कि रसोई गैस की कीमत तय हो जाती है और इस बार तो budget भी है, तो देखते हैं बढ़ती है या घटती है रसोई गैस की कीमत। इस ये कीमत आपके लिए हर महीने की पहली तारीख को आती है जो कि पूरे महीने अप्लीकेबल रहती है और ये वीडियो भी आपको फर्स्ट फरवरी में मिल जाएगी। देखते हैं क्या रहेगा इसका रिजल्ट। इसके अलावा बात करें अगर हम आम budget की तो एक फरवरी को वित्त मंत्री nirmala sitharaman आम budget पेश करेंगी। इसमें टैक्स से जुड़े कई नियमों में बदलाव हो सकता है। कोरोना महामारी के बीच ये budget बहुत ही महत्वपूर्ण है। पाँच प्रदेशों में चुनाव भी है। भारत सरकार budget में कई अहम फैसले लेकर आ सकती है। जैसे ही budget आ जाएगा आप लोग के लिए वो पूरी इन्फॉर्मेशन आ जाएंगी। तो ये थी कुछ नियम जो कि बदलने जा रहे हैं और इसी तरीके की हर वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। आज की इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। तब तक thank you so much, bye bye, take care.